Hello everyone, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ कि बात करने वाले हैं स्पेशलिटी chemical सेक्टर के स्टॉक की। लाइमलाइट से दूर है अभी, कुछ समझेंगे, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे स्टॉक के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से, और बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर फोकस करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए डिटेल में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज हैं। हाई प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट्स की अगर बात करें, टू पॉइंट सिस्टम्स जो हमारे पास है, एम एन डब्ल्यू फॉर्मेशंस हमारे पास है, M A C D and R S I के डिटेल्ड एनालिसिस जो है वो हमारे पास अवेलेबल है। And we can see the high probability breakouts जो ऑलरेडी आपके साथ शेयर्ड है, तो आप इनके बारे में देख सकते हो, यहाँ पे समझ सकते हो। Now coming on to the important part which is the stock Vinati Organics, जिसकी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। Vinati Organics आज की नहीं, बहुत पुरानी एक कंपनी है और आपकी डेट में अगर आप देखोगे तो काफ़ी काफ़ी अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन Vinati Organics का हो चुका है और बहुत इंपॉर्टेंट ये chemical स्टॉक। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस कंपनी के ऊपर जो डेट है वो ना के बराबर है। आप क्लियरली देख सकते हो, you can see 4.65 crore is the debt जो कि ना के बराबर है, एंड 19,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन जो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रोल प्ले करता है। And if you are able to see the revenue growth, sales growth जो कि लास्ट थ्री इयर्स में 26% की है, that is then important part again. और ये देखिए आप रेवेन्यू ग्रोथ, तो अपने आप में काफ़ी कुछ बयां करता है ये कंपनी, ये stock. Now coming on to the major part कि ये स्टॉक फोकस में क्यों आया। ठीक है, स्टॉक को आगे बढ़ने से पहले मैं आपके uh, सामने एक वीडियो रखूंगा और जो कि है टू पॉइंट सिस्टम का। जैसे हमने कहा M formation, W formation, divergence and all, ये काफ़ी uh, सारे कॉन्सेप्ट जो आपके बारे में डिटेल में चर्चा कर रखे हैं इनके बारे में, तो ये, ये यहाँ पे कुछ क्लियर होंगे। ये वीकली चार्ट है, वीकली चार्ट में ये स्टॉक का आप ओवरऑल परफॉर्मेंस देख सकते हो, क्या ज़बरदस्त परफॉर्मेंस इसने दिया over the period of time. 2014 में यह 50 का था, आज देखिए 1800 के पास है, लेकिन still this stock is important. और हम बार बार आपको कहते हैं कि chemical, स्पेशलिटी chemical की जब भी बात आते हैं, those are the major important areas जहाँ से मल्टी बैगर्स बैगर्स निकलते हैं। अब इस स्टॉक को अगर हम देखें तसल्ली से, इस कंपनी को देखें, चार्ट को अगर देखें यहाँ पे, so this is the really important area जहाँ पे एक बहुत ही लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी प्ले होती है। उसके बाद देखिए ये, इसके बाद ये सेकंड लेग स्टार्ट होता है। अब ये लेवल देखना, यहाँ पे हाइज जो है बन रहे हैं और सिमिलरली अभी हम ये देखेंगे जहाँ पे हमारे पास point number one, point number two available है। नाउ मैं आपके सामने जो M A C D and R S I इनके के, को प्ले करूँगा तो इनको आप देखना। सबसे पहले यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है जिसके हम बात करेंगे, this area, यहाँ पे आप देखिए पॉइंट ये, ये हाइज फॉर्म होते जा रहे हैं रेगुलर बेसिस पे, and you can see these lows area जो कि यहाँ पे चेंज होते जा रहा है। तो clearly you can see The kind of divergence here, जो कि एक रिवर्सल का कॉन्सेप्ट है। उसके बाद now you can see point number one, point number two. ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जाके इस सिचुएशन पर जाके, uh, weekly, on weekly charts the momentum is lost. जब मोमेंटम लॉस हुआ और यहाँ पे आप देख सकते हो point number one, point number two जो हमें देखने को मिला टू पॉइंट सिस्टम का, and now we have the momentum back in our favour. So ये बहुत बेहतरीन सिचुएशन इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए लगी कि यहाँ पे momentum back in our favour, that is the really important part. तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट तो है। साथ में अब इस लेवल को देखिए, और ये इलेक्शन वाले वीक का रिजेक्शन कैंडल है, मतलब प्राइस नीचे गया, उसके बाद ज़बरदस्त तरीके से वापस आया। और काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट, जैसा मैंने आपको कहा कि टू पॉइंट सिस्टम की जो चीज़ें हैं, जैसे हमने एम ए सी डी की बात करी, आर एस आई की बात करी, डाइवर्जेंस और एम और डब्ल्यू फॉर्मेशन के बारे में बात करी, और इसके बारे में और डिटेल में जानकारी आपको ये प्राइस सेक्शन के इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। लेकिन यहाँ पे कुछ बेसिक कोर कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करेंगे। Now this is the, uh, big time frame जो कि हमारे पास वीकली का है। अगर मैं मंथली के टाइम फ्रेम को देखूं, क्योंकि that is, uh, you, you can see कि पिछले दो तीन साल से इसमें कंसोलिडेशन करेक्शन चल रही है, जो कि अब जाके रिवाइव हो रहा है। अब मैं डेली चार्ट पे आपको लेके जाऊंगा, वहां से कुछ चीज़ें आपको क्लोज होंगी और आप खुद रिलेट करोगे। डेली साइकिल में ये बियरिश साइकिल में हम ऑलरेडी थे और अब आपको, अ, दिख रहा होगा कि हाँ, now we are into the bullish cycle. ये इलेक्शन वाला डेट है जिसके टाइम पे ज़बरदस्त तरीके से इसने लो बनाया और क्लियर रिजेक्शन यहाँ पे देखने को मिला, और इस कैंडल के बाद पिछले कुछ दिनों में एक बहुत बढ़िया हंड्रेड पॉइंट का इसने मूव दिया। तो ये स्टॉक अब over the period of time इसके वॉल्यूम को देखते हैं। अगर करंट एक्टिविटी, करंट गतिविधि को आप देखो विनती ऑर्गेनिक्स की, तो ये आप क्लियरली देख सकते हो कि major volume are getting built up here. So this is the presence of smart money here, जो कि एक स्मार्ट मनी के प्रेजेंस को दिखा रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट पार्ट ये हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या है, अ, विनती ऑर्गेनिक्स। तो डेली टाइम फ्रेम पे the cycle is already started earlier, जहाँ पे यहाँ पे बहुत ही टाइट मैं कहूँगा divergence up side, upper side पे देखने को मिला था, और उसी तरीके से हमें डाइवर्जेंस अब लोअर साइड पे देखने को मिल रहा है। So important part, important rejection. तो इनिशियल अब नाउ, uh, द पार्ट इज ये स्टॉक Speciality Chemical का। देखिए हम बार बार हमको कहते हैं कि Speciality Chemical हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, uh, कंपनी हो जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर हो जाता है। क्यों? क्योंकि wide area of application. Now what is the wide area of application? Speciality chemical की, चाहे वो पेंट इंडस्ट्री हो, फार्मा इंडस्ट्री हो, एफएमसीजी हो, एंड मोर ओवर मैं कहूँगा किसी भी इंडस्ट्री में आप देखो, चाहे आपके घर में साफ सफाई की चीज़ें हो, वहाँ पे कुछ ना कुछ केमिकल्स की रिक्वायरमेंट होती है। जो भी ये प्रोडक्ट्स तैयार होते हैं कुछ ना कुछ केमिकल्स के रिक्वायरमेंट होते हैं। That's why these are the diversified sector मैं कहूँगा। This is the diversified sector. और chemical सेक्टर की बहुत सारी कंपनी जो अलग अलग सेक्टर में ऑपरेट करती है, ऑल्दो उनका मार्केट कैपिटलाइजेशन कम होगा, still they have a significant impact on the industry of chemical industry, क्योंकि वो पर्टिकुलर उस chemical के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि उस सेक्टर में वो लीडर है या काफ़ी मेजर मार्केट शेयर रखते हैं। सो ये इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंड करना। इसीलिए chemical सेक्टर की कंपनीज को आप देखोगे तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स उन्होंने पास्ट में दी है। Again coming on to the weekly chart, वहाँ पे कुछ और समझने की कोशिश करेंगे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जो हम टू पॉइंट सिस्टम के बारे में बात कर रहे थे, देखिए point number one, point number two और हमारे पास यहाँ पे भी देखने को मिला ना। Coming on to the price part, देखिए एक बहुत सारे कमेंट हमारे पास आए हैं।
तो यहाँ पे प्राइस को थोड़ा सा जूम करने की कोशिश करेंगे, उसको आप रिलेट करोगे। ये मैंने प्राइस को जूम किया and you can see the current price, देख रहे हो। अगर 18, अ, मैं ये मान के चलता हूँ कि 1850 में मैं एंट्री लेता हूँ एंड मेरा स्टॉप लॉस है डीप, बिल्कुल, क्योंकि वीकली चार्ट है। अब यहाँ पे आप देखोगे यार ऑलमोस्ट, अ, 200-300 पॉइंट का लॉस आपको देखने को मिल रहा है। तो द रिस्क, रिस्क कितना होगा, तो पोजीशन का साइज रिस्क के बेसिस पे डिफाइन होगा। तो 300 पॉइंट का है और अगर मैं 10 शेयर खरीदता हूँ तो सीधे सीधे क्लियरली कि 3000 का लॉस मेरे लिए होगा ही होगा। तो 3000 का loss, if I am able to afford that loss, that, that's why I will make 10 का जो पोजीशन साइज है और उसके हिसाब से आगे चलेंगे। अदरवाइज क्या होगा, इग्नोर करेंगे, नो इम्पैक्ट, इग्नोर करेंगे। और या फिर अगर 6000 का लॉस सपोर्ट करने के लिए तैयार है तो हमें जो है पोजीशन के साइज को हम बढ़ा सकते हैं। So this is again on the basis of the risk management the position size should be defined. ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। देखिए हम बार बार बात करते हैं रिस्क मैनेजमेंट की, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो अभी हमने Speciality Chemical के स्टॉक को देखा और ये 2 पॉइंट सिस्टम मैं फिर से, आ, जिक्र करूंगा क्योंकि इसके बारे में हम काफ़ी डिटेल में चर्चा करते हैं on weekly basis, point number 1, point number 2, जहां पे हमें डाइवर्जेंस देखने को मिलता है। This is lower low clearly, और आप यहाँ पे देखिए ये क्या है, इक्वल लोज है, है कि नहीं है, और यहाँ पे मोमेंटम बैक आ रहा है। सो ये स्टॉक हमारे लिए इंपॉर्टेंट जाता है जब मोमेंटम बैक है, क्योंकि लॉस्ट मोमेंटम ये काफ़ी टाइम से 2023 से आप देखिए क्लियरली काफ़ी टाइम से इसने ये मोमेंटम लूज किया। तो ये हमारे इस पर्टिकुलर जो क्राइटेरिया को है उसको यहाँ पे, आ, उसके अंदर आ रहा है। तो ये स्टॉक हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आने वाले टाइम के लिए। तो ये हमने बात करी, स्टॉक का नाम है Vinati Organics, एक डेट फ्री स्टॉक है, एक अच्छा मार्केट कैपिटलाइजेशन वाला स्टॉक है, बढ़िया क्वालिटी का स्टॉक है। और फिलहाल उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ ना कुछ सीखने समझने को जरूर मिला होगा इस वीडियो के माध्यम से, कुछ सीखे समझे होंगे। और अगर आपको अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, आप लाइक कीजिए। और price action, that is important part again, तो प्राइस एक्शन को आप सीखिए, समझिए, प्रैक्टिस कीजिए और साथ के साथ यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अवेयरनेस भी स्प्रेड करते हैं। Thank you, thank you for watching the video.